जय हिंद दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने ही चैनल CricInformer में। तो दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं हीट वर्सेज स्ट्राइकर्स के बीच जो नेक्स्ट बिग बैश मैच होने वाला है उसकी। तो आइए देख लेते हैं क्या क्या इंपॉर्टेंट अपडेट्स हैं, कौन कौन से प्लेयर हमारे लिए इंपॉर्टेंट पिक्स रहेंगे। लेकिन उससे पहले दोस्तों वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिएगा, आप लोग का प्यार और समर्थन मिलता रहता है तो काफ़ी अच्छा लगता है। उसके अलावा जो भी नए यूजर हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल का आइकन जरूर प्रेस कर दीजिएगा, जिससे कि आपको टाइमली नोटिफिकेशंस भी मिलता रहे। और जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है वो ये कि आपको हमारा फाइनल अपडेट, जो भी फाइनल टीम होगा, कुछ इंपॉर्टेंट जीएल रोटेशन, वो सब कुछ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिलेगा। इसलिए आपको हमारे टेलीग्राम चैनल से भी जाकर जल्दी से जुड़ जाना है। उसके लिए करना क्या है, जो सबसे बेस्ट मेथड है वो ये है कि नीचे जो पिंड कमेंट है यानी कि फर्स्ट कमेंट, उस पर आपको टेलीग्राम का लिंक मिलेगा, उसे क्लिक कीजिए और चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। नहीं तो जाइए टेलीग्राम ऐप पे, ये टेलीग्राम ऐप है, ऊपर टॉप में राइट साइड में आपको सर्च का ऑप्शन दिखेगा, वहां पे सर्च कीजिए at the rate Cricinformer, C R I C I N F O R M E R, at the rate Cricinformer search करेंगे, वहां पे आपको तीन लाख तिरानवे हज़ार सब्सक्राइबर के आसपास एक चैनल दिखाई देगा, सेम इसी यूजर नेम का, उसको ज्वाइन कर लीजिएगा, वहां पे आपको सारा कुछ अपडेट मिल जाएगा। अब हम बात कर लेते हैं इस मैच की, तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले पिच रिपोर्ट की बात करते हैं। तो मैच होने वाला एडिलेड ओवल एडिलेड में। ये विकेट बल्लेबाजों को ज़्यादा एडवांटेज देता है, पेस वर्सेज स्पिन में पेसर्स को थोड़ा एक्स्ट्रा बाउंस मिलता है। लास्ट कुछ मैचेस से बल्लेबाजों का बोलबाला यहाँ पे रहा है, जम के स्कोरिंग हो रहा है। वैसे नॉर्मली 180 से 200 के बीच में स्कोरिंग यहाँ पे होता है। बात करते हैं लास्ट के पांच टी ट्वेंटी इंटरनेशनल सॉरी लास्ट के पांच टी ट्वेंटी मुकाबलों की, तो वो आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है। लास्ट के तीन मैचेस देखिए, बहुत ही ज़्यादा स्कोर है। स्ट्राइकर ने दो सौ दो किया, स्टार्स एक सौ बयासी, पेस को चार, स्पिन को छह विकेट मिला था। हरिकेन्स ने दो सौ उनतीस किया, स्ट्राइकर दो सौ तीस पे तीन, पेस को चार, स्पिन को तीन विकेट। तो जब हाईली बैटिंग फ्रेंडली होता है तो फिर उस समय बल्लेबाज कहाँ रिस्क लेते हैं, उस पर विकेट गिर जाता है। लेकिन जो थोड़ा सा लो स्कोरिंग मैचेज है उसमें आपको पेस वर्सेज स्पिन का डिफरेंस दिखाई दे रहा होगा, और इसीलिए मैं बोल रहा हूँ पेसर्स को यहाँ पे एक्स्ट्रा बाउंस मिलता है। अगर आप नेचर देखे होंगे, मैचेस देखे होंगे तो, तो ओवरऑल बल्लेबाजों का बोलबाला रहता है, स्क्वायर बाउंड्री छोटी होती है, लेकिन पेसर्स को स्पिनर्स के मुकाबले ज़्यादा एडवांटेज मिलता है। आगे बढ़ते हैं तो हेड टू हेड रिकॉर्ड की बात कर लेते हैं। हीट ने आठ मुकाबले जीते हैं, स्ट्राइकर नौ मुकाबले जीती हुई है, मतलब लगभग बराबर है। लेकिन फिर भी करंट फॉर्म के हिसाब से स्ट्राइकर की टीम ज़्यादा फेवरेट होगी। प्लस स्ट्राइकर की टीम के दो तीन दिग्गज प्लेयर वापस आ चुके हैं, देखेंगे कौन कौन। ब्रिस्बेन हीट टीम की बात करते हैं तो पिछले मैच में इनके टेस्ट के जो प्लेयर थे उस्मान ख्वाजा, मार्नस लबुसेन, दोनों आ चुके थे, हालांकि फिर भी इनको हार का सामना करना पड़ा। अभी तक छः मैचेज में हारे हैं, दो मैच जीते हैं और लास्ट में ये बने हुए हैं, मतलब टीम को अभी बहुत ज़्यादा मेहनत करना होगा। इनके लिए एक इंपॉर्टेंट अपडेट है, सैम हिन आ चुके हैं, इन्होंने रॉस विटले को स्क्वाड में रिप्लेस किया और प्लेइंग इलेवन में भी होना चाहिए। मोस्ट प्रॉब्ली ये नंबर चार पे बैटिंग करते हुए नजर आएंगे, उससे नीचे इनको भेजा जाएगा तो वेस्ट जाएंगे, क्योंकि ये इनिंग बिल्ड करना पसंद करते हैं, उसके बाद हिटिंग करते हैं। तो जो इनका प्रोबेबल इलेवन होना चाहिए एक्सपेक्टेड बैटिंग ऑर्डर में, वो स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है। मैट रेनसा नंबर पाँच पे बैटिंग करते हुए दिखाई दे सकते हैं। ऐसा भी हो सकता है कि उनके जगह किसी हिटर को टीम खिला ले। मोस्ट ऑफ the over की बात करें तो जेम्स बेजली, एम नसर, मार्क स्टेकेटी और एम कुनेमन, ये चार करेंगे। पांचवें बॉलिंग ऑप्शन में इनके पास रहेंगे एम लबुसेन और फिर मैट रेनसॉ, तो इन दोनों में मिलकर बॉलिंग कराया जाएगा। चांसेज लबुसेन के ज़्यादा रहते हैं, हालांकि पिछले मैच में पिटाई हो गई थी उनकी, आ, लेकिन चांसेज लबुसेन के ज़्यादा रहेंगे, ये बात ध्यान दीजिएगा। हाँ, लेफ्ट हैंडर्स हो गए जैसे ट्रेविस हेड आ चुके हैं और उसके अलावा कैरी, अगर दोनों साथ में हो गए तब आप रेनसॉ के ओवर देख सकते हैं, या इवन लेफ्ट हैंडर्स के अगेंस्ट भी उनको कुछ ओवर दिया जा सकता है, तो ये भी बात ध्यान दीजिएगा। डेथ ओवर्स की बात करें तो अगर ये लोग खेलते हैं तो स्टेकिटी और बेजली को डेथ में गेंदबाजी करना चाहिए। टीम ब्रेकअप स्क्रीन पे आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं प्लेयर वाइज एनालिसिस की। सबसे पहले आते हैं जॉस ब्राउन, थोड़ा सा मतलब कि अटैकिंग बल्लेबाज तो हैं, बस दिक्कत इनके साथ यही है कि ओवर अटैकिंग चक्कर में कई बार विकेट जल्दी भी फेंक देते हैं। हालांकि यहाँ पे बल्लेबाजों के मुफीद विकेट रहता है, तो ओवरऑल एक ठीक ठाक ऑप्शन होंगे, आप ट्राई कर सकते हैं, डिसेंट ऑप्शन होंगे, कभी भी अच्छा खासा हिटिंग करके यहाँ पे स्कोर कर सकते हैं। अभी तक दो ही मुकाबलों में ठीक ठाक खेला, एक में सिक्सटी टू, एक में थर्टी फोर। अटैकिंग बल्लेबाज है और यहाँ का बाउंड्रीज भी छोटा है, तो उसका भी ये यूज कर सकते हैं। उस्मान ख्वाजा की बात करें तो बहुत ही शानदार बल्लेबाज, टेक्निकल बल्लेबाजी करते हैं और मोस्ट ऑफ द टाइम एक साइड से एंकर करते हुए बढ़िया स्कोर करते हैं। वेन्यू पे रिकॉर्ड बहुत ही लाजवाब है, 45 का एवरेज है, हेड टू हेड भी अच्छा है, बढ़िया पिक रहेंगे आपके टीम में, मस्ट हैव पिक रहेंगे। लबुसेन बहुत ही शानदार बल्लेबाज माने जाते हैं, टेक्निकल, हालांकि टी ट्वेंटी डी रिकॉर्ड थोड़ा सा एवरेज दिखाई देगा, लेकिन एक साइड से एंकर करके बढ़िया खेलते हैं, प्लस बॉलिंग भी करते हैं, मतलब एक कैप्टनसी के भी ठीक ठाक ऑप्शन आपके लिए हो जाते हैं। पिछले मैच में पिटाई जरूर हो गया था, लेकिन टीमें जनरली इनके बॉलिंग पे भरोसा करती हैं, ये बात ध्यान दीजिएगा। वेन्यू पे रिकॉर्ड अच्छा है, थर्टी सेवन का एवरेज है, स्ट्राइक रेट थोड़ा सा स्लो रहता है। फिर आते हैं सैम हैन, बहुत ही शानदार बल्लेबाज और सबसे बड़ी बात कि ये पहले ऑस्ट्रेलिया से अंडर 19 खेल चुके हैं, तो यहाँ के पिचेज का भी अंदाजा होगा। टेक्निकल बल्लेबाज माने जाते हैं, बहुत ही सरप्राइजिंग रहा है कि इंग्लैंड अभी भी इनको अपने प्लेइंग इलेवन में नहीं रखता, लेकिन मोस्ट ऑफ द टाइम इनका परफॉर्मेंस बहुत ही शानदार होता है। टी ट्वेंटी ब्लास्ट में हमेशा आप आप one of the top run scorers में भी देखेंगे। पहले स्ट्राइक रेट कम रहता था, लेकिन अब वो भी लाजवाब रहता है। अगर नंबर चार पे मेंशनड होते हैं तो एक बढ़िया पिक होंगे और ये कभी भी बड़ा स्कोर कर सकते हैं, ये बात ध्यान दीजिएगा। बेहतरीन ट्रम्प कार्ड पिक आपके लिए हो सकते हैं। और इनका टी ट्वेंटी डी भी देखिए लगभग सैंतीस के आसपास एवरेज है। फिर आते हैं मैट रेनसा, कुछ ओवर बॉलिंग करने के चांसेज रहेंगे, सामने लेफ्ट हैंडर्स हैं जैसे कि हेड हैं, कैरी हैं, उनके अगेंस्ट ये बॉलिंग कर सकते हैं। बस दिक्कत यह है कि बल्लेबाजी बहुत अच्छी टी ट्वेंटी में नहीं रहती और बैटिंग ऑर्डर अगर बहुत ज़्यादा नीचे है तो आप आराम से छोड़ सकते हैं। हाँ, अगर ये नंबर चार पे मेंशन होते हैं प्लस एक दो ओवर बॉलिंग बैकअप ले लें तो जीएल में आपके लिए एक ठीक ठाक पिक हो जाएंगे। हेड टू हेड इनका अच्छा है, 93.5 का एवरेज है इस टीम के अगेंस्ट, लेकिन इस समय कुछ खास फॉर्म नहीं दिखा पा रहे हैं। फिर आते हैं जिमी पियर्सन, अच्छे बल्लेबाज हैं, लेकिन वही है इंपैक्ट वाली बल्लेबाजी जल्दी नहीं आती बैटिंग ऑर्डर के कारण, तो आराम से छोड़ सकते हैं। मैक्स ब्रायन टोटली हिट और मिस टाइप वाले बल्लेबाज, ओपनर में ज़्यादा नहीं चले जितना लोअर मिडिल ऑर्डर में आके स्कोरिंग कर रहे हैं, आराम से इनको भी छोड़ सकते हैं। जेम्स बेजली अगर खेले तो ये बैटिंग बैकअप भी देंगे, प्लस डेथ ओवर्स में गेंदबाजी करते हैं, मतलब फर्स्ट बॉलिंग के केस में एक अच्छे ऑप्शन आपके लिए हो जाएंगे जेम्स बेजली, ये बात ध्यान दीजिएगा। वहां पर डेथ में भी गेंदबाजी करेंगे, थोड़ा सा बैटिंग बैकअप भी देते हैं, हिट the deck type के गेंदबाज है। सेकंड बॉलिंग में हो सकता है इनकी टीम ज़्यादा प्रेशर ना बनाए तो उतना विकेट ना मिले तो छोड़ने का रिस्क ले सकते हैं, लेकिन फर्स्ट बॉलिंग में तो जरूर कवर कीजिएगा। ये दोनों इनिंग में अच्छे ऑप्शन होते हैं क्योंकि बैटिंग भी कर सकते हैं, प्लस बॉलिंग चार ओवर कंफर्म रहता है, लेकिन फर्स्ट बॉलिंग में एकदम नहीं छोड़ सकते, ये बात ध्यान दीजिएगा। फिर आते हैं एम नेसर, बहुत ही शानदार गेंदबाज, स्विंग गेंदबाजी के लिए ज़्यादा जाने जाते हैं, इकोनॉमिकल बॉलर रहते हैं और प्लस बैटिंग बैकअप भी इनका रहता है, बढ़िया पिक होंगे, मोस्ट ऑफ द टाइम एक या दो विकेट जरूर लेके जाते हैं। आगे बढ़ते हैं, फिर आते हैं मार्क्स टेकेटी, अगर खेले तो विकेट टेकिंग नेचर के गेंदबाज हैं, ये बात ध्यान दीजिएगा। भले ही पिटाई होता है लेकिन विकेट मिलता है। हाँ, एक दिक्कत है कि पिछले मैच में ऐसा सुनने को आया था कि इनको इसलिए नहीं खिलाया गया था, वो फिटनेस इशू कोई नहीं था, वो था कि ये लगातार पिटाई हो रही है। आप इकोनॉमी देखिए, दो दशमलव चार ओवर में छब्बीस, चार ओवर में अड़तालीस, चार ओवर में उनसठ, फिर दो दशमलव तीन ओवर में पैंतीस, मतलब जम के पिटाई इनकी हो रही थी और इसलिए इनको निकाला गया था पिछले मैच में। तो ऐसा हो भी सकता है कि ना खेलें, लेकिन अगर खेलते हैं तो एक बढ़िया पिक होंगे क्योंकि डेथ ओवर में गेंदबाजी करते हैं और विकेट टेकर हैं ये, ये बात ध्यान दीजिएगा। तो अगर खेले तो अच्छे पिक, नहीं खेलते हैं तो फिर सारा टेंशन ही दूर है, तो ये आपको ध्यान देना चाहिए। हेड टू हेड काफ़ी अच्छा है, दस मुकाबलों में सोलह विकेट, वेन्यू पे भी रिकॉर्ड अच्छा है, छह मुकाबलों में नौ विकेट ले चुके हैं। फिर आते हैं एम कुनेमन, अच्छे गेंदबाज हैं, नॉर्मली एक आध विकेट इनको मिलता है, बस वही है कि बंडल्स में विकेट नहीं रहता, इसीलिए उतने अच्छे ऑप्शन नहीं रहेंगे। फिर नीचे मोस्ट प्रॉब्ली और कोई नहीं खेलेगा। अब आते हैं एडिलेड स्ट्राइकर्स टीम के preview की। तो पिछला मैच काफ़ी वन साइडेड हार गए थे, टॉप ऑर्डर इनका चला नहीं और उम्मीद के विपरीत मेलबर्न स्टार्स ने इन्हें हरा दिया था। लेकिन जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इनकी टीम अब काफ़ी मजबूत नज़र आ रही है। इस सीजन पाँच मुकाबलों में जीत, पाँच में हार का सामना करना पड़ा है। और क्यों मजबूत नज़र आ रही है उसका रीजन है इनके स्टालवार्ड डोमेस्टिक क्रिकेट के, डोमेस्टिक के इंटरनेशनल भी खेलते हैं, ट्रेविस हेड और कैरी दोनों ही आ चुके हैं और इवन कोलिन ग्रैंडहोम भी इनके पास रहेंगे, जिन्होंने पिछला मैच इंजरी के कारण मिस किया था। तो इनकी टीम अब काफ़ी मजबूत आ रही है और मेरे हिसाब से ये टीम सीधे सीधे फेवरेट्स भी आपको दिखाई देगी क्योंकि इनके पास टी ट्वेंटी के इंपैक्ट वाले प्लेयर ज़्यादा हैं। बात करते हैं इनके प्रोबेबल इलेवन की एक्सपेक्टेड बैटिंग ऑर्डर में, तो ये आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है, ये इनका प्रोबेबल इलेवन होना चाहिए। मोस्ट प्रॉब्ली ये चार मेन बॉलर्स के साथ जाएंगे और बाकी पांचवें बॉलिंग ऑप्शन में इनके पास ग्रैंडहोम रहेंगे, मैट शॉर्ट रहेंगे, ट्रेविस हेड रहेंगे, ये बात ध्यान दीजिएगा। तो ये इनका प्रोबेबल इलेवन है एक्सपेक्टेड बैटिंग ऑर्डर में। अगर हम बात करें यहाँ से आ, कि कौन कितना ओवर करेगा, तो देखिए इनका बॉलिंग का कभी भी कंफर्म नहीं रहा है, जिसका भी पिटाई हो जाता है ओवर्स कम हो जाते हैं। और अब इनके पास ट्रेविस हेड के रूप में भी एक गेंदबाज बढ़ गया है, तो ओवर्स बताना बहुत ही मुश्किल है। फिर भी हम पीटर सीडल से उम्मीद करेंगे, थॉर्नटन से ओवर उम्मीद करेंगे कि पूरे ओवर करना चाहिए, बरसते की पिटाई ना हो। वेस अगर का कोई भी श्योर नहीं रहता, पिटाई हो जाता है तो ओवर्स कम हो जाते हैं। और वहीं मैट शॉर्ट के ओवर अब ट्रेविस हेड के साथ भी डिवाइड हो सकते हैं, तो मैट शॉर्ट जो अच्छा खासा ओवर कर रहे थे वो शायद एक दो ओवर तक ही रह जाएं, तो ये रिस्क अब हो गया है इनके आने से, ये बात ध्यान दीजिएगा। ट्रेविस हेड बॉलिंग कर भी सकते हैं और कभी कभी नहीं भी करते, तो ये रिस्क रहेगा अब हेड के आने से, तो ये बात आपको ध्यान देना है। बाकी कैमरून बॉय से बेन मैनेंटी का भी ओवर्स का कोई श्योरिटी नहीं रहेगा, हाँ दो तीन ओवर करेंगे लेकिन पूरे करेंगे कि नहीं वो कंफर्म नहीं है। डेथ ओवर्स की बात करें तो अगर कुछ अनएक्सपेक्टेड ना हो तो सिडल और थॉर्नटन को करना चाहिए, लेकिन अगर पिटाई हो गई किसी की तो वेस अगर भी कर सकते हैं। टीम ब्रेकअप स्क्रीन पे अब चलते हैं प्लेयर वाइज एनालिसिस में। सबसे पहले आते हैं मैट शॉर्ट, बहुत ही बेहतरीन फॉर्म में, तगड़े हिटर हैं, 42 के एवरेज से स्कोरिंग कर रहे हैं, प्लस बॉलिंग बैकअप भी रहेगा, दो ओवर के आसपास हम उम्मीद कर सकते हैं। हेड टू हेड उतना अच्छा नहीं है, लेकिन वेन्यू पे इस सीजन बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस है। ओवरऑल एक बढ़िया पिक, इवन कैप्टनसी के भी सबसे सेफ ऑप्शन में से एक रहेंगे। बस एक दिक्कत है कि ट्रेविस हेड आ गए हैं तो कितना बॉलिंग करेंगे वो कंफर्म नहीं है। फिर आते हैं ट्रेविस हेड, बहुत ही लाजवाब बल्लेबाज और इंटरनेशनल क्रिकेट में भी अभी बेहतरीन फॉर्म में चल रहे हैं और हिटिंग भी काफ़ी तगड़ा कर रहे हैं, अटैकिंग वे में खेलते हैं, प्लस बॉलिंग भी कर सकते हैं, तो ये भी आपके लिए मस्ट have pick रहेंगे। इवन कैप्टन बनाने का भी रिस्क ले सकते हैं। हेड टू हेड वेन्यू दोनों ही अच्छा है और आप देख सकते हैं वेन्यू पे अट्ठाईस मैचेस जो खेले उसमें अट्ठारह इनिंग में इन्होंने बॉलिंग किया, तो बॉलिंग करने के इनके भी चांसेज रहते हैं। फिर आते हैं क्रिस लिन, टूर्नामेंट के one of the top run scorer, बेहतरीन फॉर्म में है, इनको भी आपको जरूर कवर करना चाहिए, इवन कैप्टनसी ऑप्शन में भी रख सकते हैं। इस सीजन forty three point seven seven के एवरेज से इन्होंने स्कोरिंग किया हुआ है। आगे बढ़ते हैं, फिर आते हैं एलेक्स कैरी, विकेट कीपर में सबसे सेफ पिक, क्योंकि बाकी सारे विकेट कीपर्स की ज़्यादा बैटिंग नहीं आएगी, बहुत ही इंपैक्ट वाले प्लेयर हैं, कीपिंग से बैकअप भी देते हैं, मोस्ट प्रॉब्ली नंबर चार पे बैटिंग करेंगे। हेड टू हेड देखिए फोर्टी टू का एवरेज है, वेन्यू पे भी रिकॉर्ड अच्छा है और टूर्नामेंट के अगर पूरे सीजन मैचेज ये खेल जाते हैं तो टूर्नामेंट के टॉप रन स्कोरर्स में भी हमेशा आप इनको देखते होंगे जब जब इन्होंने पूरे मैचेज खेले हैं। मस्ट have pick रहेंगे, जीएल में कैप्टन भी कर लीजिएगा। फिर आते हैं एडम होज, जो कि इस ग्राउंड पे बहुत ही बेहतरीन फॉर्म में है, सिक्सटी फाइव के एवरेज से एक सौ पंचानवे रन कर चुके हैं। लेकिन दिक्कत क्या है, सबसे बड़ी दिक्कत इनके साथ सबसे बड़ी ये है कि अब शायद ये आएंगे नंबर पाँच पे और वहां पे आके बहुत ज़्यादा बैटिंग नहीं मिलेगा, इसीलिए थोड़ा सा एवरेज ऑप्शन हो जाएंगे। बल्लेबाज नो डाउट बहुत ही शानदार है, यहाँ पे स्क्वायर बाउंड्रीज का बहुत ही इन्होंने तगड़ा इस्तेमाल किया है, लेकिन अब सबसे बड़ी दिक्कत यह है कि बहुत ज़्यादा बैटिंग नहीं मिलेगा और वहाँ पे फिर इनके आ, मतलब कि रन बनाने के चांसेस जो ज़्यादा रहते थे वो कम हो जाएंगे, क्योंकि ये नंबर पाँच पे आएंगे, इसीलिए थोड़ा सा एवरेज ऑप्शन, भले ही फॉर्म अच्छा चल रहा हो। फिर आते हैं कोलिन डी ग्रैंडहोम, तगड़े ऑलराउंडर, अभी तक बैटिंग से भी इन्होंने अच्छा परफॉर्म किया है, हालांकि उतना कंसिस्टेंट कभी नहीं रहते थे जितना यहाँ पे बैटिंग किया हुआ है, प्लस बॉलिंग में भी इनको विकेट मिला हुआ है। लेकिन दिक्कत क्या है, इनके ओवर्स अब इवन ट्रेविस हेड के साथ भी बढ़ सकते हैं, तो बॉलिंग पूरे करेंगे, पूरे क्या मतलब अब दो तीन ओवर करने पे भी डाउट है, प्लस बैटिंग अब और नीचे हो गया है, तो इसीलिए अब उतने अच्छे ऑप्शन नहीं रहेंगे।
जीएल में ट्राई कीजिए, ज़्यादा बढ़िया रहेगा। फिर आते हैं टी के लिए, ज़्यादा बैटिंग नहीं आएगा, आराम से छोड़ सकते हैं। बॉय से कुछ खास फॉर्म में नहीं दिखे हैं जब से आए हैं। पिछले सीजन काफ़ी अच्छी गेंदबाजी किया था, लेकिन उसके बाद से लगातार यहीं पे खेले हैं, मतलब कि डायरेक्ट यहीं पे खेले हैं, तो उतने अच्छे पिक नहीं रहेंगे। बेन वानेंटी ये भी कुछ खास पिक नहीं रहेंगे। हाँ, इनकी टीम फेवरेट है तो इनके टीम के स्पिनर जो भी पूरा ओवर करेगा सेकेंड इनिंग में उसके विकेट लेने के चांसेज रहेंगे, तो जीएल में ट्राई कर सकते हैं। फिर आते हैं वेस अगर, गेंदबाज ठीक ठाक है, लेकिन इस सीजन फॉर्म बहुत ही खराब रहा है, जम के पिटाई हुआ है, बीच बीच में एक दो मैचेज में अच्छी गेंदबाजी कर दिया है, लेकिन कुछ खास उतना इंपैक्ट नहीं डाल पाए हैं। ओवरऑल जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि शायद इनके ओवर्स कभी भी कम हो जाएं तो उतने अच्छे पिक नहीं रहेंगे, लेकिन फर्स्ट बॉलिंग आता है तो एक बार रिस्क ले सकते हैं, क्योंकि डेथ में गेंदबाजी ये कर सकते हैं और डेथ में अगर बॉलिंग किया तो विकेट लेने के चांसेज इनके अच्छे खासे रहते हैं। विकेट टेकर हैं, इस सीजन नौ मुकाबलों में तेरह विकेट हैं, लेकिन आपको भी पता है कि वो मोस्टली इसलिए मिला है कि जब इनकी पिटाई हो जाती तो ओवर बचा के डेथ में दे दिया जा रहा था, तब विकेट मिला। और एक मैच में तो एकदम भयंकर मूवमेंट था और शुरुआती ओवर्स में ही थंडर साफ हो गई थी, वहां पे चार विकेट लेकर गए थे। हेड टू हेड काफ़ी अच्छा है, वेन्यू पे रिकॉर्ड भी अच्छा है, तो ओवरऑल आपके लिए फर्स्ट बॉलिंग में अच्छे पिक, सेकंड बॉलिंग में थोड़ा सा एवरेज ऑप्शन रहेंगे। नीचे चलते हैं पीटर सिडल, गेंदबाज बहुत ही शानदार, लेकिन इनका इस सीजन परफॉर्मेंस कुछ खास नहीं रहा है, जम के पिटाई हुआ है, विकेट भी ज़्यादा नहीं मिला हुआ है, लेकिन इन पे आप भरोसा कर सकते हैं क्योंकि अब इनकी टीम मजबूत हो गई है तो प्रेशर भी रहेगा, तो विकेट लेने के चांसेज इनके बढ़ जाएंगे। और फर्स्ट इनिंग में लगभग कंफर्म रहता है, डेथ में गेंदबाजी करते हैं अपने यॉर्कर्स के लिए, चेंज ऑफ पेस के लिए हालिया दिनों में जाने जाते हैं, अच्छे गेंदबाज हैं और विकेट टेकिंग बॉलर हैं, ये बात ध्यान दीजिएगा। हेड टू हेड वेन्यू दोनों ही अच्छा है, भले इस सीजन फॉर्म खराब रहा हो, लेकिन ये आपके लिए दोनों ही इनिंग में अच्छे अच्छे पिक होंगे, इन पे आप विश्वास करेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। आगे बढ़ते हैं, फिर आते हैं Henry Thornton, wicket taking bowler, हालांकि लास्ट के दो मैचेज में विकेट नहीं मिला है, लेकिन बंडल्स में विकेट लेने के लिए जाने जाते हैं, हिट द डेक टाइप की गेंदबाज, एक्स्ट्रा पेस के लिए जाने जाते हैं, मस्ट have pick रहेंगे। वेन्यू पे सात मुकाबलों में पंद्रह विकेट ले चुके हैं, इस सीजन आठ मुकाबलों में सोलह विकेट ले चुके हैं। नीचे मोस्ट प्रॉब्ली और कोई नहीं खेलेगा। अब दोस्तों मैचअप्स की बात कर ले, ख्वाजा की बात करें तो कुछ खास ध्यान देना नहीं है, शॉर्ट ने इनको हालांकि एक बार फंसाया हुआ है। जिमी पियर्सन ये सिडल के अगेंस्ट स्ट्रगल करते हैं, दो बार आउट हैं। उसके अलावा हेड के अगेंस्ट भी रिकॉर्ड गड़बड़ है, दो बार आउट हो चुके हैं। आगे बढ़ते हैं, मानस लबुसेन, इनका रिकॉर्ड वेस अगर के अगेंस्ट गड़बड़ है, दो बार आउट हो चुके हैं। मैक्स ब्रांड ये सिडल के अगेंस्ट बहुत ज़्यादा स्ट्रगल करते हैं, तीन बार आउट हो चुके हैं। मैट रेंसा की बात करें तो कुछ खास उतना ध्यान देने वाला नहीं है, एक एक बार दो तीन लोगों के अगेंस्ट आउट हैं। आगे बढ़ते हैं, एलेक्स कैरी, इनका रिकॉर्ड स्वेप्सन के अगेंस्ट गड़बड़ है। आगे क्रिस लिन की बात करें तो ये नेसर के अगेंस्ट स्ट्रगल करते हैं और उसका मेन रीजन रहा होगा नेसर को मूवमेंट मिला होगा शुरुआती ओवर्स में और वहां पे फंसे होंगे। ट्रेविस हेड की बात करें तो इनका रिकॉर्ड लगभग सबके अगेंस्ट ठीक ठाक है। आगे बढ़ते हैं, फिर आते हैं एडम होज, इनका रिकॉर्ड अगर हम देखें तो स्टेकिटी के अगेंस्ट छः बॉलों पे एक भी रन बनाए बनाए आउट हो चुके हैं। आगे चलते हैं, टी केली, ज़्यादा इनको बैटिंग नहीं मिलेगा। फिर आते हैं मैट शॉर्ट, ये एक एक बार दो तीन गेंदबाजों के अगेंस्ट आउट हैं तो कुछ खास मैचअप वहां से मिलता नहीं है। तो दोस्तों ये था इंपॉर्टेंट मैचअप्स और पूरा प्लेयर वाइज एनालिसिस, जिसके हिसाब से खुद की टीम बनाएंगे तो ज़्यादा बढ़िया रहेगा।
अब दोस्तों बात कर लेते हैं Dream11 team की, तो स्टार्ट करते हैं। विकेट कीपर में कैरी मस्ट have pick रहेंगे और कोई उतना अच्छा ऑप्शन होगा नहीं। बैटिंग सेक्शन में चलते हैं, Khwaja Lynn must have pick, तीसरे नंबर पे हो जब उतने अच्छे ऑप्शन नहीं रहेंगे। अगर नंबर चार पे मेंशन होते हैं तब तो आराम से ट्राई कर सकते हैं, लेकिन उसके नीचे जाएंगे तो आप छोड़ सकते हैं। नीचे फिर चलेंगे तो आपके पास दो ऑप्शन है, एक तो जॉस ब्राउन, दूसरे हैं आपके पास सैम हेन। मैंने जॉस ब्राउन को अभी के लिए रखा हुआ है, सैम हेन का भी देखना पड़ेगा बैटिंग ऑर्डर नंबर चार होता है कि नंबर पाँच होता है। नंबर चार होता है तो एक बढ़िया पिक, आप आराम से उनको ट्राई कर सकते हैं। नंबर पाँच होता है तो फिर उनको भी ज़्यादा बैटिंग शायद उतना ना मिले और उतने बड़े हिटर वो नहीं माने जाते कि आते ही हिट करने लगे। ऑलराउंडर सेक्शन में नसर मस्ट have pick होंगे, हेड मस्ट have pick होंगे, शॉर्ट भी मस्ट have pick होंगे, मानस लबुसेन भी बढ़िया पिक होंगे। तो इन चारों के साथ ही मैं जा रहा हूँ। रेनसॉ कुछ खास उतने अच्छे ऑप्शन नहीं होंगे। बेजली अगर फर्स्ट बॉलिंग आए तो डेथ में गेंदबाजी कर सकते हैं और उस केस में आपके लिए बढ़िया ऑप्शन रहेंगे। बॉलिंग सेक्शन में चलते हैं, थॉर्नटन मस्ट have pick होंगे, स्टिकिटी फिलहाल के लिए मैं उम्मीद कर रहा हूँ खेलना चाहिए, अगर नहीं खेलते हैं तो फिर आप आराम से किसी स्ट्राइकर के बॉलर को रख सकते हैं क्योंकि स्ट्राइकर की टीम फेवरेट है। फिर उसके अलावा मैंने सिडल को भी लिया हुआ है जो कि विकेट टेकर है और मैं इन पे भरोसा कर रहा हूँ, सबसे बड़ी बात, और इनकी टीम फेवरेट भी नजर आ रही है। मार्क्स स्टेकिटी के साथ मैं जा रहा हूँ, विकेट टेकर है, कभी भी बंडल्स में विकेट ले सकते हैं। वेस अगर एक डिसेंट ऑप्शन होंगे, उसका रीजन बस यही है क्योंकि इनकी टीम फेवरेट है और फर्स्ट बॉलिंग आएगी तो मैं तो जरूर कवर करूंगा, इवन स्टेकिटी नहीं खेलेंगे तब भी मैं इनको कवर करूंगा और कोई नीचे उतना अच्छा ऑप्शन नहीं रहेगा। बात करते हैं कैप्टन वाइस कैप्टन की, तो कैप्टन वाइस कैप्टन बड़ा ही रिस्की है। मैंने मैट शॉर्ट को कैप्टन किया है, हेड को वीसी किया हुआ है, आप रिवर्स भी कर सकते हैं। इवन मार्नस लबुसेन भी एक अच्छे कैप्टनसी ऑप्शन होंगे, प्लस क्रिस लिन और ख्वाजा भी अच्छे कैप्टनसी ऑप्शन होंगे। तो दोस्तों ये थी मेरी टीम जिसके साथ मैं जा सकता हूँ, बाकी आप अपने हिसाब से चेंजेस कर सकते हैं। तो इसी के साथ ये वीडियो समाप्त होता है। आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा खासा हेल्प करेगा विनिंग में। जिसने वीडियो को लाइक नहीं किया जल्दी से लाइक कर दे, और जिसने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया ऐसे ढेर सारे अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल का आइकन जरूर प्रेस कर दीजिएगा। धन्यवाद।